दोस्तों का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel suraj patel education में। दोस्तों जितने भी ATKT Backlog के स्टूडेंट हैं, Repeater के स्टूडेंट हैं, जिन्हें केटी लगी हुई है एग्जाम में, वे सभी इंतजार कर रहे थे कि हमारा एग्जाम फॉर्म कब आएगा, हम कब अपना एग्जाम फॉर्म फिल करेंगे और हम अपना एग्जाम देंगे और इस केटी और Repeater और Backlog से मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों Mumbai UNiversity ने इसके रिलेटेड डेट रिलीज कर दिया है। आपका एग्जाम के फॉर्म का डेट रिलीज हो चुका है, कब है क्या है सब इस वीडियो में बताऊंगा। सिर्फ आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और यह वीडियो को Like करना ना भूलिए। चैनल को Subscribe नहीं किया है तो भाई चैनल को Subscribe कर दे। इसी तरीके से एजुकेशन रिलेटेड वीडियो आपके मोबाइल तक, आपके लैपटॉप तक आते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको दिख रहा होगा कि मैं T.Y.B.COM के बारे में बताने जा रहा हूं। T.Y.B.COM के जितने भी स्टूडेंट हैं इनका फॉर्म फिल करने का जो डेट है वो 15 फरवरी से लेके 22 फरवरी तक का है। अगर दोस्तों आपको एक सब्जेक्ट में केटी है तो आपको 300 पे करना है, दो सब्जेक्ट में है तो 530, तीन सब्जेक्ट में तो 1110 रुपीज पे करना है। साथ ही साथ फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट होते हैं उनको कन्वोकेशन चार्जेस भी लगता है। कन्वोकेशन चार्जेस है 250। टोटल अमाउंट जो आपको आता है वो 1360 का आता है। तो दोस्तों ये था टीवाई के स्टूडेंट के बारे में। अब बात करते हैं T.Y.B.A स्टूडेंट के बारे में। दोस्तों T.Y.B.A स्टूडेंट का भी फॉर्म सबमिट करने का जो डेट है वो 15 फरवरी से लेके 22 फरवरी तक का ही है और इनका जो फीस है वो 1110 है। दोस्तों सभी के बारे में बता रहा हूं, तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और इंपॉर्टेंट बात भी एंड में कुछ बताने वाला हूं। MA part 1, MA part 2, इन दोनों का भी जो सबमिशन डेट है, ऑनलाइन फॉर्म फिल करने का जो डेट है वो 15 से लेके 22 तारीख का ही है। कितना फीस लगने वाला है दोस्तों आपको इधर स्क्रीन पे दिख ही रहा है कि एक सब्जेक्ट है तो 565, दो सब्जेक्ट है तो 915, अगर तीन सब्जेक्ट है तो 1665 रुपीस आपको पे करना है। फर्स्ट ईयर में कोई भी मतलब पार्ट 1 में कोई भी कन्वोकेशन चार्जेस नहीं होता, लेकिन पार्ट 2 में कन्वोकेशन चार्जेस होता है। कि जैसे वीडियो चालू करते वक्त मैंने बोल दिया कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट में कन्वोकेशन चार्जेस ऐड होते हैं। अब बात कर लेते हैं M.COM part 1 और M.COM part 2 के स्टूडेंट के लिए। दोस्तों इनका भी डेट सेम है, 15 फेब से लेके 22 फेब, पार्ट 1 हो या पार्ट 2 हो, और इनका भी फीस स्ट्रक्चर एकदम सेम है जैसे एमए पार्ट 1 और पार्ट 2 का था। वन सब्जेक्ट में 565। दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करता, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, सेम प्राइस है और कन्वोकेशन चार्ज मतलब पूरा फाइनल प्राइस भी मिला के ये सेम है जैसा एमए पार्ट 1 का और एमए पार्ट 2 का था। अगर आपको नहीं है तो आप स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा इस वक्त, आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं F Y BCom, F Y B A, S Y B com, S Y B A. दोस्तों इनका भी फॉर्म फिलअप करने का डेट सेम है, ठीक है। अगर आपको एक सब्जेक्ट में केटी है तो 300, एक सब्जेक्ट से ज्यादा दो सब्जेक्ट में है तो 530, अगर दो से ज्यादा तीन सब्जेक्ट में तो 1110 रुपीज का चार्ज है। दोस्तों ये थी पूरी इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए, जितने भी ATKT और Backlog के स्टूडेंट है, अगर अभी तक आपने फॉर्म फिलअप नहीं किया है तो जाके फॉर्म फिलअप कर सकते हो। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि फॉर्म फिलअप का जो डेट है वो 15 फरवरी है और आज जब मैं ये वीडियो बना के डाल रहा हूं आज 11 फरवरी है, तो आपको 11 तारीख को नहीं 15 तारीख को फॉर्म फिलअप करने का प्रोसेस करने का है। तो आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो आप चैनल को लाइक शेयर Subscribe करना ना भूलिए और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। Thank you so much.